जय हिंद दोस्तों, छत्तीसगढ़ में gds दोस्तों डाक सेवा के लिए वैकेंसी निकली हुई है, जिसमें आप जो है पोस्ट ऑफिस में आ, आसानी से जॉब कर पाएंगे। सिर्फ दोस्तों इसके लिए योग्यता है दसवीं पास होना ज़रूरी है। सिर्फ दसवीं बेस वाले जो स्टूडेंट है वो आसानी से इसमें फॉर्म फिलअप कर सकते हैं और जॉब पा सकते हैं। इसमें ना तो आपको कोई भी इंटरव्यू देना होगा, नो, और कोई भी कोई भी एग्ज़ाम आपको दिलाना नहीं होगा, ठीक है। तो इसमें सीधा सीधा जो है दोस्तों आपके जो दसवीं का परसेंट है उस बेस में आपको जो है नियुक्ति जो है यहाँ पास दी जाएगी। तो इसमें पूरी जानकारी आपको मिलने वाली है, तो वीडियो को शुरू से लास्ट तक ज़रूर देखिए, ठीक है। तो दोस्तों इसमें तीन पोस्ट है। पहला जो पोस्ट है आपका ब्रांच पोस्ट मास्टर का, जिसको बीपीएम के नाम से जाना जाता है, ठीक है। और साथ ही साथ दूसरा जो है असिस्टेंट ब्रांच पोस्ट मास्टर, जिसे एबीपीएम के नाम से जाना जाता है। और तीसरा जो पोस्ट है दोस्तों डाक सेवक का, ठीक है। तो इस तरीके से तीन पोस्ट इसमें निकाला गया है, ठीक है। उसका अगर सैलरी की बात करें तो दोस्तों चार आवर के लिए दोस्तों आपका बारह हज़ार, और आपका किसके लिए बता रहा हूँ दोस्तों ये बीपीएम, ठीक है। ब्रांच पोस्ट मास्टर के लिए अगर चार आवर है उसके लिए तो बारह हज़ार, और पाँच आवर है दोस्तों उसके लिए चौदह हज़ार पाँच सौ रुपये है प्रति मंथ, ठीक है। उसी तरीके से अगर ABPM, assistant branch post master और डाक सेवक की बात करें तो इसके लिए दस हज़ार है, ठीक है। और इसमें दोस्तों पाँच आवर के लिए जो है आप है वो बारह हज़ार रुपये है, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों अगर इसमें एलिजिबिलिटी की बात करें तो इसमें एलिजिबिलिटी जो है दोस्तों एज के से संबंधित, तो आठ तीन दो हज़ार इक्कीस की स्थिति में आपकी जो आयु है वो अठारह से लेकर के चालीस वर्ष होना चाहिए, ठीक है। अठारह वर्ष से चालीस वर्ष के मध्य कोई भी एज आपका चलेगा। कौन सी स्थिति में दोस्तों आठ तीन दो हज़ार इक्कीस से ले में आपकी जो उम्र है वो अठारह से चालीस होनी चाहिए, ठीक है, अठारह से चालीस के बीच। अगर इसमें दोस्तों अगर एज रिलैक्सेशन की बात करें तो एस टी एस सी के लिए दोस्तों पाँच वर्ष का रिलैक्सेशन, ओ बी सी के लिए दोस्तों आपको थ्री ईयर का रिलैक्सेशन, आपको उसी तरीके से ई डब्ल्यू एस के लिए दोस्तों नो रिलैक्सेशन है। उसी तरीके से पी डब्ल्यू डी और दस, दस ईयर का रिलैक्सेशन अगर पी डब्ल्यू डी है, ठीक है, पी डब्ल्यू डी मतलब दोस्तों जो है आपका दिव्यांग है वो, ठीक है। उसी तरीके से पीडब्ल्यूडी है और ओबीसी है तो तेरह वर्ष का रिलैक्सेशन, अगर पीडब्ल्यूडी है वो एसटी एससी से बिलोंग करते हैं तो पंद्रह वर्ष का रिलैक्सेशन इसमें दिया जाएगा, ठीक है। और भी इसमें है दोस्तों, इसमें अगर क्वालिफिकेशन की बात करें तो सेकेंडरी एजुकेशन अर्थात दोस्तों आपका जो है टेंथ पास होना चाहिए, जिसमें से रीजनल लैंग्वेज जो आपका इंग्लिश जो है आना चाहिए, और साथ ही साथ दोस्तों मैथमेटिक्स का पासिंग मार्क इसमें होना चाहिए, ठीक है। तो इसमें दोस्तों मैथमेटिक्स और लोकल लैंग्वेज जो इंग्लिश है वो होना बिल्कुल अनिवार्य है, ठीक है। और इसमें दोस्तों कंपलसरी लैंग्वेज जो बताया गया है वो है इंग्लिश। तो चूंकि ये जो पोस्ट है दोस्तों छत्तीसगढ़ के लिए है तो छत्तीसगढ़ में इंग्लिश जो है इसमें लैंग्वेज है, ठीक है। तो इसमें देख सकते हो अगर छत्तीसगढ़ में हिंदी भी ये लैंग्वेज है, ठीक है। तो इसके अलावा साथ ही साथ इसके अलावा जो पोस्ट आया दोस्तों वो केरला में, तो उसमें क्या है लैंग्वेज जो है वो दोस्तों आपका जो केरल में बोली जाने वाली भाषा है, ठीक है। चलिए अब बात कर लेते हैं दोस्तों बेसिक कंप्यूटर ट्रेनिंग आपके पास होना चाहिए दोस्तों। अगर आपने सिर्फ टेंथ किया है तो आपके बाद जो दोस्तों आपने तो D C P G D C नहीं हुआ होगा तो कम से कम मिनिमम थ्री मंथ का जो आपके सामने जो है सर्टिफिकेट होना चाहिए। अगर आपके पास D C A P G D C A है तो बिल्कुल सही है दोस्तों, आप जो है फॉर्म ज़रूर फिलअप कीजिए, ठीक है। तो चलिए और इसमें बात कर लेते हैं दोस्तों, फॉर्म फिलअप करने के लिए जिसमें फाइव की बात कही गई है और इसमें जो है पोस्ट की और देख लेते हैं इसमें इन्फॉर्मेशन क्या क्या है। तो दोस्तों इसमें जो है यहाँ पर बताया गया है, ये सब आप पढ़ सकते हो। ऑफिशियल नोटिफिकेशन से इसका Pdf downlod कर सकते हो या फिर मेरे टेलीग्राम ग्रुप से भी इसका Pdf जो है आसानी से आप अब जो है डाउनलोड कर पाओगे, ठीक है। चलिए देख लेते हैं इसमें और भी कुछ बातें इंपॉर्टेंट जो है उसको मैं आपको बता देता हूँ, जो आपके इंपॉर्टेंट में जो है जानना आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है। दोस्तों इसमें जो एग्ज़ाम जो अप्लाई होगा वो टेंथ के बेस पर होगा, परसेंट बेस में कोई भी एग्ज़ाम इसमें जो है नहीं लिया जाएगा, ठीक है। अब इसमें बात कर लेते हैं दोस्तों, इसके जो एग्ज़ाम फॉर्म फिलअप करने की जो तारीख है वो है आठ तीन दो हज़ार इक्कीस से शुरू हो चुका है, जो चलेगा दोस्तों सात ग्यारह चार दो हज़ार इक्कीस, सात अप्रैल दो हज़ार इक्कीस तक यह फॉर्म जो है फिलअप कराया जाएगा। और फॉर्म फिलअप करने के लिए दोस्तों ये जो आपको वेबसाइट दिखाई दे रहा है H T T P S double slash India post dot G O V dot in या फिर आपका A P P O S T dot in slash G D S online. तो यहाँ पर दोनों में आप फॉर्म फिलअप कर सकते हो, दोनों एक ही वेबसाइट है, ठीक है। दोनों से फॉर्म फिलअप इसलिए कराया जाता है दोस्तों क्योंकि जो है सभी राज्यों से इसमें फॉर्म जब जाता है तो ये ट्रैफिक जो है आ, सर्वर में समस्याएं आती है, इसलिए दोनों वेबसाइट जो है एक ही है, एक ही विभाग का, एक ही डिपार्टमेंट का है, तो आप इसमें आसानी से फॉर्म फिलअप कर पाएंगे, ठीक है। अगर इसमें पेमेंट की बात करें तो दोस्तों इसमें सौ रुपये का फ़ीस रखा गया है, ठीक है। किसके लिए दोस्तों, जो आपका जनरल है और जनरल के बॉयज़ के लिए और ओबीसी बॉयज़ के लिए, ठीक है। इसके अलावा महिलाएं जितनी भी हैं, ठीक है, जितने भी महिलाएं हैं उनके लिए दोस्तों फॉर्म फिलअप करना बिल्कुल फ्री है, ठीक है। उसके अलावा जो अगर आप जो है पीडब्ल्यूडी है, ठीक है, फिजिकल जो है हैंडीकैप्ड हैं या दिव्यांग हैं, तो आपके लिए भी यह फॉर्म फिलअप करना बहुत ही फ्री है, ठीक है। तो आप इसमें फॉर्म फिलअप कर सकते हो। इसमें रजिस्ट्रेशन नंबर दिया जाएगा दोस्तों और प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग इसमें जो है फॉर्म आप जो है पूरी तरीके से फिलअप कर सकते हो। फोटो की साइज, डॉक्यूमेंट की साइज इसमें पूरी तरीके से बताया गया, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने जो है आपको अगर इसका डाउनलोड करते हो दोस्तों फॉर्म को, एप्लीकेशन को, नोटिस को, तो आप आसानी से पूरी चीज़ इसमें पढ़ सकते हो। देखिए इसमें रजिस्ट्रेशन सबमिशन की ये सब डेट दी गई है आठ तीन इक्कीस से लेकर के जो है सात चार दो हज़ार इक्कीस तक जो है इसका एंड डेट है, ठीक है। तो आप फॉर्म जरूर कीजिए दोस्तों, फिल जरूर कीजिए और कहाँ कहाँ कितना कितना पोस्ट है यहाँ पर पूरी तरीके से देखने को मिल जाएगा, ठीक है। काफ़ी एट्टी फोर पेज का जो है दोस्तों ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी हुआ है, जिसमें से पूरे पोस्ट के बारे में बताया गया पूरी संभाग हिसाब से। बस्तर है आपका, फिर रायपुर है, दुर्ग संभाग है, बिलासपुर संभाग है, सरगुजा संभाग है, ठीक है। पूरे संभाग वाइज इसमें आपको पोस्ट देखने को मिलेगा। काफ़ी जो ज़्यादा मात्रा में पोस्ट है दोस्तों, आप जो अगर आपके परसेंट अच्छा है तो आप आसानी से ये पोस्ट जो है ज्वाइन कर सकते हो। ऑल छत्तीसगढ़ है तो इसमें आप प्रेफरेंस देना पड़ता है दोस्तों, ठीक है। अगर जिस जिस आपको पोस्ट चाहिए उस उस जगह को आपको प्रेफरेंस भरना होगा, तो उस प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग आपको पोस्टिंग दिया जाएगा, ठीक है। तो फॉर्म ज़रूर फिलअप कीजिए। कोई भी समस्या आती है, कोई भी जानकारी चाहिए तो नीचे कमेंट बॉक्स खाली है, कमेंट करके ज़रूर पूछ सकते हो, ठीक है। उसका रिप्लाई देने की मैं पूरी कोशिश करूँगा। मिलते हैं दोस्तों नए वीडियो में नए जानकारी के साथ, तो मुझे दीजिए इजाज़त, take care, all the best, जय हिंद।